Inflation पर भी कई जगह जहां पर आपको लगे कि डिप पर अब पोर्टफोलियो कंस्ट्रक्ट हो सकता है, तो क्या कुछ ऐसे स्पेसेस जो आप हाईलाइट करना चाहेंगे जो Inflation प्रूफ आपको लगते हो?
Inflation प्रूफ बहुत मुश्किल है। Inflation प्रूफ एक्चुअली कुछ होता नहीं, लेकिन आ, मुझे लगता है कि आ, जहाँ पे मतलब मतलब मेरा एक
ना संदीप, there are spaces ना जिनका इन्फ्लेशन जिनका इफेक्ट कम पड़ेगा। अब लिकर स्टॉक्स हो, Pharma स्टॉक्स हो, दवाइयां लोग खाएंगे ही कितने भी बीमार हो, तो इन्फ्लेशन का कहीं ना कहीं तो एफ एम सी जी स्पेस हो, अगर वो रेट हाइक्स लेते हैं तो वो Inflation प्रूफ हो जाते हैं। Do you agree?
आ, हाँ, Pharma कह सकते हैं हम, लेकिन Pharma को के अपने चैलेंजेस चल रहे हैं उनके इनपुट प्राइस प्रेशर्स और कॉम्पिटिटिव इंटेंसिटी के कारण, और उस, अगर आप ज़्यादातर Pharma कंपनीज के रिजल्ट्स देखें तो अच्छा नहीं आ रहे हैं, तो वो चैलेंज हो जाता है कि वो Inflation प्रूफ जरूर हो सकते हैं लेकिन उन, उनके अपने अलग से चैलेंजेस चल रहे हैं। मैं मेरा एक सिनेरियो बिल्डअप ये है कि मुझे लगता है कमोडिटी का पीक हो गया है और यहाँ से आगे जब बॉटमिंग होगी तो यूजर इंडस्ट्रीज का बेनिफिट होगा। तो मैं कहूँगा कि जो कंपनी जैसे ऑटो में अच्छे कर रही हैं, महिंद्रा एंड महिंद्रा हो गया, एक्सपेक्टेशन है कि लाइक बजाज ऑटो अच्छा कर रहा है, प्योर प्ले सी वी में डोमेस्टिकली अशोक लेलैंड है, ऐसे सब लोग अपना चूज कर सकते हैं कौन सा स्टॉक उनको ज़्यादा पसंद है उस समय वैल्यूएशन को देखते हैं। मुझे लगता है ये कंपनीज अच्छा करेंगी। कैपिटल गुड एक कैपिटल इन्वेस्टमेंट साइकिल वापस है इंडिया में, तो मुझे लगता है कि उसमें बड़ी कंपनीज हैं जैसे एल एंड टी भी वैल्यूएशन वाइज ठीक लगता है, और बड़ी कम बड़ी कैपिटल गुड कंपनीज में थर्मेक्स जैसी कंपनी है और और भी कई कंपनीज है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे फोकस करेंगे तो अच्छा रहेगा। और अगर एक्चुअली काफ़ी बड़ी गिरावट आ जाती है इवन I T stocks में, यहाँ से भी अगर दस पंद्रह परसेंट गिर जाते हैं तो क्योंकि इनकी कैश जनरेशन इतनी स्ट्रांग है तो ये एक वैल्यूएशन जोन में आ जाते हैं जिसमें खरीदना चाहिए। अवॉइड करने वाले स्पेसेस तो की बात मैंने पहले की कि जैसे कमोडिटीज से मैं काफी हद तक दूर ही रहूंगा इस साल इस साल।
बिल्कुल, in fact commodity user stocks आपकी तरह आपको रिलेटिवली बेटर लग रहे हैं, capital goods domestic capex story वाले, और सेलेक्ट ऑटो स्टॉक्स भी एक्चुअली बेनिफिशियरी हैं because commodity prices sharply नीचे आएंगे।
Good afternoon. ये तो हुई सेक्टर स्पेसिफिक और साथ ही बाजार पर आपके नजरिए की बात, लेकिन साथ ही अगर हम एक ग्लोबल चेक ले, ग्लोबल फंड मैनेजर्स ने अपने कैश लेवल्स जो हैं वो काफ़ी हद तक बढ़ा रखे हैं। कॉशन आगे कितना रहेगा, क्या लगता है कंसर्न्स कितने आगे बिल्टअप होते हुए दिख सकते हैं?
कैश लेवल बढ़ना एक्चुअली एक अच्छी चीज होती है, वो एक कॉन्ट्रेरियन इंडिकेटर होता है कि मार्केट अल्टीमेटली आगे जाके कहीं पे बॉटम हो जाएगा, क्योंकि जब कैश लेवल्स लो होते हैं वो यूफोरिया शो करता है, बढ़ते हुए कैश लेवल्स एक कॉशन शो करता है, और जब हिस्टोरिकली हाई लेवल्स पे कैश लेवल्स आ जाते हैं, वो जो कि मुझे लगता है अगले दो तीन हफ्ते में शायद आ जाएंगे, जब बहुत सारे इन्वेस्टर्स पैनिक कर जाते हैं तो तब मार्केट बॉटम कर जाता है। तो ये इंक्रीजिंग कैश लेवल से हमें घबराना नहीं चाहिए, हमें एक्चुअली इसको welcome करना चाहिए।
बिल्कुल। <clears throat> तो इस समय मिड कैप स्मॉल कैप में भी एकदम सतर्कता ही बतानी चाहिए, क्योंकि वो वहाँ पे एक्चुअली रिटेल इन्वेस्टर सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाता है। वहाँ पे आपको वैल्यूएशन में कहीं वैल्यू दिखना शुरू हुई है पॉकेट्स में या नहीं, वहाँ भी सतर्क रहना चाहिए?
नहीं अजय, वैल्यूएशन वैल्यू है मिड कैप स्मॉल कैप में, और आ, मतलब हम लोग भी काफी मिड कैप स्मॉल कैप में करते हैं, मेरी भी कई होल्डिंग्स हैं, लेकिन आ, हमें डिस्पैशनेटली होके देखना है आज के दिन। और डिस्पैशनेटली अगर हम होके देखेंगे तो जब पैनिक में मार्केट का फॉल आए, आएगा और आ रहा है, जैसे पैनिक बढ़ रहा है, और उसमें जब बॉटम होगा तब अच्छी लार्ज कैप कंपनीज पहले बाउंस करेंगी, उसके बाद स्मॉल मिड कैप वापस बाउंस करेंगे, क्योंकि काफी लोग हर्ट हो गए होंगे इस प्रीवियस रैली में जिन्होंने बहुत हाई लेवल्स पे वो स्टॉक्स खरीद लिए हैं। तो मैं कहूँगा कि ये फॉल, जिनके पास कैश है वो जब ये फॉल हो रहा है, वो उसके बाद फॉल के बाद हिस्टोरिकल प्राइसेस से कंपेयर किया बिना पहले लार्ज कैप या बड़ी कंपनीज पे फोकस करें, उनमें पंद्रह बीस परसेंट का रैली बहुत फास्ट आ सकता है जब बॉटम होगा अगले कुछ हफ्तों में, और उसके बाद फिर स्मॉल मिड कैप की तरफ जा सकता है।